Everyone guys welcome to my channel. आज जो हम बना रहे हैं, देखिए ये मेरे जो pav रखे हुए थे, उससे मैं बना रही हूँ recipe. और ये इतनी quick और easy recipe है, इसको कोई भी बना सकता है। अभी इस गर्मियों में ना क्या करें क्या ना करें, कुछ मीठा खाने का मन करे, अब कौन इतनी झंझट करता है गर्मियों में, बाहर कौन लेने जाएगा, तो उससे अच्छा है कि आप घर पे बनाइए, बहुत जल्दी बन जाता है। तो इसको मैंने देखिए दो pav को रफली कट कर लेना है, आप नाइफ से कट कर लीजिए या फिर हाथ से तोड़ लीजिए। और ये डिपेंड करता है आपको कितना घी खाना है, मतलब ज़्यादा खाना चाहते हो या कम। मैं थोड़ा सा कम इसमें यूज कर रही हूँ मीठे में। तो मैं क्या करूँगी कि इसमें थोड़ा सा घी डाला और इसको मैं रोस्ट कर लूँगी। जो मैंने pav सेक के सेकने हैं ना मुझे, वो मैं घी में, आप चाहो तो और अच्छे से घी में डिप करना है तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हो। तो खूब सारा घी डालिए, जब वो गर्म हो जाए उसमें इसको bread को, मतलब जो pav है उसको फ्राई कर लीजिए। आप bread से भी बना सकते हो। तो मैं ये pav से बना रही हूँ कि मैंने कहा pav की नमकीन recipe तो बहुत बनाई है, खाई है, और अभी आजकल ना गर्मियों में कुछ भी खाने का मन करना, कभी चटर पटर खाने का मन करता है, कभी मीठा। तो मेरे को इंस्टेंट कुछ मीठा खाने का मन था, तो ये दो pav मैंने लिए और उसको देखिए ऐसे इसको सेक लिए मैंने तवे पे, जो ये पैन है इसमें सेक लिए। आप अपने हिसाब से कर लीजिए और सेक सेकना ज़रूरी है क्योंकि इसी से ही इसका टेस्ट आएगा। अब आप कहो तो pav में तो ऐसे ही दूध में डाल के भी हम खा सकते नहीं, इसकी जो हम recipe बनाने वाले हैं इसको पहले अच्छे से pav को सेक लीजिए, उसका बहुत अच्छा फ्लेवर्स आएगा। और देखिए इसको ऐसा भी नहीं कि आप तेज़ फ्लेम कीजिए और जल्दी जल्दी सेकिए, तो सेकने में ध्यान रखिए। अभी मैंने पहले जैसे ही घी गर्म हो गया था, मीडियम टू लो फ्लेम में ही सेकना है, जिससे कि ये अच्छे से सिक जाए। तो देखिए अभी इसका कलर चेंज होने लगा ना pav का, इतना ही हमें इसको पलट पलट के सेक लिया। अब हमारे ये pav सिक चुके हैं, इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब उसी पैन में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे। तो आप घी की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो जैसे ये घी गर्म हो गया है, इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा ही जो ड्राई फ्रूट्स है ना उसको डालेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स में मैं यूज कर रही हूँ थोड़े से बादाम जो छोटे-छोटे मैंने कट कर लिए हैं, थोड़ा सा काजू और थोड़ी सी इसमें मैं डाल रही हूँ चिरौंजी। आप इसमें किशमिश भी डाल सकते हो और मैं थोड़ा सा पिस्ता डाला है। तो मुझे किशमिश नहीं डालनी थी, आ, मुझे आज बिना किशमिश वाली मिठाई खानी थी, तो इसलिए मैंने ये ऐड कर दिया। आप इसमें किशमिश भी ऐड कर दीजिए। और जैसे थोड़े से रोस्ट हो चुके हैं, इसी में मैंने थोड़ा सा डाल दिया कलर। ये आपके ऊपर है, ये ऑप्शनल है, डालना है तो डालिए, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं थोड़ा सा इसलिए डाला, थोड़ा सा ना कलर चेंज हो जाएगा तो अच्छा फील हो, होने लगता है कि अरे हम कुछ वैसा खा रहे हैं। तो इसमें जो मैं दूध की क्वांटिटी मैंने डाली है, तो वो मैंने दो pav बड़े pav थे तो उसके हिसाब से मैंने डाल दी है। तो उसमें लगभग पड़ा होगा इसमें, मतलब पूरा नाप के तो नहीं डाला, एक कप से थोड़ा सा कम होगा दूध। और इसमें मैंने चीनी डाल दी टेस्ट के हिसाब से। और जब मैंने ये ड्राई फ्रूट्स रोस्ट कर रही थी उस टाइम पे मैंने डाल दी थी दो इलायची। आप इस अगर इलायची नहीं डालना तो आप इलायची पाउडर भी डाल दीजिए, लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा था इसलिए ज़रूर डालिए।
और जैसे ही ये देखिए, इसमें अच्छे से उबाल आने लगी है और गाढ़ा है ये दूध, फुल क्रीम दूध मैंने लिया है। आपके पास अगर खोया हो तो आप इस टाइम पे खोया भी डाल सकते हो तो आप थोड़ा सा खोया इसमें यूज़ कर सकते हो। तो मैंने खोया नहीं था घर पे तो मैंने क्या किया, इसमें थोड़ा सा डाल दिया है मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर को मैंने यूज़ किया है तो एक चम्मच मैंने भर के इसमें डाल दिया मिल्क पाउडर। तो इसी दूध में ऐड कर दिया। अगर आपके पास मिल्क पाउडर भी नहीं है और खोया भी नहीं है, तब भी आप इसको बना सकते हो, ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। बस ये कि bread को अच्छे से सेकिए और दूध को थोड़ा सा गाढ़ा कर लीजिए तो अच्छा टेस्ट उसका आ जाएगा। और देखिए इसको ऐसे ही करते अपने, जैसे ही वो हो गया, थोड़ा थिक हो गया, इसी टाइम पे हम डाल देंगे अपनी जो pav सेक के रखे थे उसको डाल दिए। अब ये क्या है, ये pav ना पूरा ही दूध अपने उसमें एब्जॉर्ब कर लेगा और ये थोड़ी देर में ही देखिए सूख गया है तो दूध तो इसने एब्जॉर्ब कर लिया। अब ये जो है रेसिपी बहुत अच्छी लग रही है अभी तो इसकी खुशबू इलायची की वजह से बहुत अच्छी आ गई है। अब इसी में हम थोड़ा सा ऐड करेंगे और भी ड्राई फ्रूट्स। तो चीनी की क्वांटिटी मैंने अपने हिसाब से डाली है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो मिल्क पाउडर डाला इसलिए मैंने चीनी थोड़ी सी कम ही डाली। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने ऊपर से ऐड कर दिए। तो थोड़ी सी मैं इसमें पिस्ता, काजू किस और बादाम और चिरौंजी मैंने डाले हैं। और देखिए ये अभी हमारी ये मिठाई तुरंत रेडी हो चुकी है और इसके ऊपर भी हम इसमें ऐड कर सकते हैं। आप इसको डायरेक्ट जैसे ऐसे गर्म है ना, हल्का सा गर्म भी खा सकते हो या फिर इसको थोड़ा सा फ्रिज में रख दीजिए, ठंडा खाइए। गर्मी में अगर ठंडा खाने का मन कर रहा है तो आप ठंडा भी बना करके थोड़ा सा खा सकते हो। ये बहुत टेस्टी है, बहुत जल्दी बन जाता है। तो ये रेसिपी ना देखिए, इसमें कोई झंझट है ना, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। और देखिए देखने में तो बहुत डिलीशियस थी और खाने में देखने में तो बहुत मतलब यमी लग रही थी और खाने में बहुत डिलीशियस थी। आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी, इसकी गारंटी। तो आप इसको ज़रूर बनाइए, कोई भी घर में भी आ जाए ना, उस मेहमान को भी खिलाइए, वो भी तारीफ़ करेगा। तो देखिए pav से बहुत जल्दी बन भी जाएगी ये रेसिपी, तो ज़रूर बनाइए। वीडियो इस वीडियो को लाइक और चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब की तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए। और भी बहुत सारी इजी एंड quick recipe है, उनको ज़रूर देखिए मेरे चैनल में जाके। बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, समर के वीडियो मिलेंगे, कढ़ी की वैरायटी तो बहुत सारी है, वो भी देखिए। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर कमेंट्स में बताइए। Thank you for watching, next video में मिलते हैं।